नमस्कार, मैं भेरवी ठककर इंडिया नियूस की खास पेशकर्ष अभियान में आपका स्वागत करती हूँ. आज हम बात करेंगे अध्यापको के बारे में. अध्यापक क्यानि गुरू. गुरू जिनको हमारे शास्त्रों में भगवान से भी बड़ा दर्जा दिया गया है. मा बाप अगर जर्म देते हैं तो गुरू शिक्षा. आज ऐसी ही एक गुरू हमारे साथ मौजूद हैं. कांता बेन हाइज स्कूल की MSC BA टीचर जोती ठाकुर. नमस्ते. आप बताएं आप टीचिंग प्रोफेशन में किस तरह आएं? सुना था, it is a noble profession. अभी अभी आपने भी कहा कि गुरू के बारे में हमारे शास्त्रों में ये सब लिखा गया है. लेकिन मेरा मानना ये सब शास्त्रों में ही रह गया. किसी ने अमल नहीं किया. अगर किया होता तो आज विद्या मैम हस्पताल में नहीं होती. मैं दर्शकों को बता दूँ, विद्या सावंत पही टीचर हैं, जिनने कांता बैन हाई स्कूल ने इंसल्ट करके टर्मिनेट कर दिया था. सुरी भैरवी, टर्मिनेट उन्हें स्कूल ने नहीं. आज के सिस्टम ने किया है. सिस्टम ने? वो कैसे? हमारा सिस्टम. खासकर एजुकेशन सिस्टम. वो अपने वोकर्स की सुविधा के लिए क्या कुछ नहीं है? मैं आज मुल्टिनेशनल कंपनीज को ही लिए क्या कुछ नहीं करते हैं अगर कॉल सेंटर में भी काम कर लो तो उनकी स्टार्टिंग की सालरी उतनी है जितनी विद्या मैम की आज अठाईस साल पढ़ाने के बाद है और मैं दावा करती हूं उनमें से कोई भी विद्या मैम अजितने एजुकेटेड नहीं है बस प्रफेशन का फर्क है उन्हें कंपनी की गाड़ी लेने और छोडने आती है हम टीचर्स को ट्रेन या बस में कंसेशन तक नहीं मिलता है तर टीचर्स को रिस्पेक्ट तो मिलती है रिस्पेक्ट हमारे देश में रिस्पेक्ट उन्हें मिलती है जिनके प्रफेशन में पैसा होता है पावर होती है रिस्पेक्ट मिलती है पॉलिटिशन को फिल्म स्टार्स को क्रिकिटर्स को जिने चीज गेस्ट बना जाता है रिबन कटवाय जाते है आपने कभी सुना कि क दोती कुर्ता पहने पैदल, पाउ में चपल और हाथ में छाता, कि ये टीचर की छबी होती, और सही भी है, टीचर की जितनी सालरी है, कैसे कैसे तो बेचारे घर चलाते हैं, तो क्या गवर्मेंट की तरफ से टीचर को कोई अलाउंस या सबसीडी नहीं मिलती, अलाउंस मिलत सिर्फ 25 रुपए और एक आंसर शीट चेक करने के 4 रुपए 25 पैसे, कितने? सवा चार रुपए, उचावनी जो बंद हो चुकी है, वो हम टीचर पर अब भी लागो है, और ये पैसा स्कूल की तरफ से नहीं, गवर्मेंट की तरफ से आता है, भर भी, इतनी महनत करने के ब अभी सर प्लास कहकर तो गभी इनके पड़ी, जैसे कांता बेन ने विद्या माम को निकाल दिया, किसी को कोई मतलब नहीं है कि तीचर कितनी क्वालिफाइड है, कितनी एक्सपीरियंस है, बस पैसे कम देने पड़ जाएं, और उनकी जगें, अन्ट्रेंड, जाओगे, मैं सिर्फ पूछना चाहूगे, कि हाओ किन एनिवन पगेट देटीचर्स, हमारे तरक्की पसंद देश के तरक्की पसंद लोगों को, अपनी उस पहली टीचर का नाम तक याद है, जिसने उन्हें एबी सी लिखना सिखाया, या फिर दोका तेबल याद करवा, क कितने तीचर्स ने आपको अपने ज्यान के शुरूत में नहलाया, लेकिन बदले में आपने उन्हें क्या दिया, किसी ने कभी सोचा कि मैं अपनी टीचर को एक गुड मॉर्निंग, हाव यू मैम, या हैपी दिवाली, हैपी न्यू येर का मैसेज भेज दू, जैसे स्टू आपको अपने दूनाचारे का हाल पूछने तक नहीं रहा है, जवाब दीजिए, आज एक भी अर्जण अपने दूनाचारे का हाल पूछने तक नहीं रहा? शुक्रिया जोदी, तो ये हैं आज की टीचर्स के हालात, टीचर्स की जिन्देगी में नई सुभा का आगाज होना चाहिए, समाज में बदलाव जरूरी है, इसलिए इंडिया न्यूज ये अव्यान जारी रखेगा, शुब रात्री सबसे पहले वीरो डाउनलोड करो, अपने अपने फ्रेंड्स को देखा, मैं चाता हूँ ये इंटर्वी हाँ स्टूटन देखे सची यार, शी ज राइट, हम अपने टीचर्स को भूल रहे, आँ यार तुम लोग को पता है, मैंने अज अपनी सबी टीचर्स के नमज निकाले और उन्हें गुड मॉर्निंग का मेसेज बेजारी बॉर्स बॉर्स प्रमार्निंग हाँ क्लास के बाद मिलता है ना हाँ मिलता है यह देखिया सर मैने भी आज सुभे अपने टीचर को गुड मॉर्निंग के मैसेज बेजा है नाइस नाइस नाइस